समाजवादी पार्टी के विधान मंडल दल से निकाल कर मुक्ती दे देते तो बहतर होता दरसल आज जस्वन नगर सीड से सपा विधायक शिवपाल ने मीडिया से बातचीत की और उस बातचीत में अपने भतीजे अखिलेश पर जम कर हमला बोला दरसल अखिलेश ने पार्टी नेदरू से नाराज बताए जा रहे शिवपाल को पिछले दिनों लिखे एक पत्र में कहा था कि उन्हें जहां सम्मान मिलता न जराए वो वहाँ जाने के लिए सवतंतर हैं शिवपाल यादव ने इस पत्र का जिकर करते हुए कहा ये तो उन्होंने आप परिपक्वता का राजनीतिक प्रमान दिया है अगर ये परिपक्व होते तो हमें सीधे पार्टी से अलग कर देते मुक्ति दिला देते मुझे कोई तकलीफ नहीं होती जब विधान मंडल दल की बैठक में नहीं बुलाएंगे कोई राय नहीं लेंगे कोई सुझाव नहीं लेंगे तो इससे तो अच्छा है कि हमें वहां से निकाल ही दे शुपाल ने आगे कहा कि अखिलेश की अपरिपक्वता की वज़े से पार्टी इस हालत में पहुँच गई है अगर अखिलेश परिपक्व होते तो साल की शुरुवात में हुए विधान सवा चुनाओं के बाद प्रदेश में सपा की सरकार बनती और वो मुख्यमंत्री होते तो इससे तो लगता है कि ये जो लेटर जारी हुआ है अपर पकता का रानेतिक के फिर्मान दिया है इससे तो अच्छा होता कि हमें विधान मंदल्दाथ से और पार्टी से निकाल दिया गया है जब भी हम पिनाउग आता दुँआजार बाइस में तो मैंने तरगसी शमाजवारी पार्टी की सदस्ता से इससी पार्टी और शमाजवारी पार्टी की सदस्ता रिया था फिर उसके बाद जब भी बैठक बो रही थी समाजवादी पार्टी का गठन किया था अलाकि उन्होंने पिछला विधान सभा चुनाओ अपनी पार्टी के बजाए सपा उमीद्वार के तोर पर जीता था चुनाओ के बाद सपा विधान मंडल दल की बैठक में नहीं बुलाए जाने से वो फिर नाराज हो गए थे सपा नेतरुच से नराज सुहेल दे भारती समाज पार्टी के अध्यक्ष ओम प्रकास राजभर से गटबंदन की संभावनाओं के बारे में पूछे जाने पड़ शुपाल ने कहा कि मेरी राजभर से सिश्टा चार भेट हुई है लेकिन गटबंदन के बारे में भी कोई बात नहीं हुई जब होगी तब बता दिया जाएगा यानि कि शुपाल सिंग यादव ने भी ये साफ कर दिया है कि अखिलेश यादव अभी मैच्चोर ही नहीं हुए और अगर वो सीधा विधान मंडल दल से निकाल देते तो बहतर होता देखना होगा कि शुपाल सिंग यादव आने वाले दिनों में क्या फैसला लेते हैं तो आप भी इस वीडियो पर अपनी राए रखिए साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए और जुड़े रहे हेडलाइन सुपी के साथ